हरे कृष्णा। भगवत गीता अध्याय चार, श्लोक नंबर ट्वेंटी नाइन। अपाने जुह्वति प्राणं, प्राणे पानं तथा परे। प्राणापानगतिरुद्ध्वा प्राणायामपरायणः। अपरे नियताहारः प्राणान् प्राणेषु जुह्वति। अपाने जुह्वति प्राणं, प्राणे पानं तथा परे। प्राणापानगतिरुद्ध्वा प्राणायामपरायणः। अपरे नियताहारः प्राणान् प्राणेषु जुह्वति। अनुवाद और तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा, श्रील प्रभुपाद की जय। अनुवाद। अन्य लोग भी हैं जो समाधि में रहने के लिए श्वास को रोके रहते हैं। श्वास को रोकने की जो पद्धति है उसको कहा जाता है प्राणायाम। वे अपान में प्राण को और प्राण में अपान को रोकने का अभ्यास करते हैं और अंत में प्राण अपान को रोककर समाधि में रहते हैं। अन्य योगी कम भोजन करके प्राण की प्राण में ही आहुति देते हैं। तो ये जो ये ये है, जैसे श्वास को रोकने की जो विधि है, उस योग विधि को प्राणायाम कहा जाता है और ये ये योग है। तो प्रारंभ में हठ योग के विभिन्न आसन किया जाता है और उसके सहायता से प्राणायाम का अभ्यास किया जाता है और ये सारी विधियाँ इंद्रियों को वश करके आत्म साक्षात्कार में प्रगति करने के लिए संस्तुत है हमारे शास्त्रों में। और इस विधि में शरीर के भीतर वायु को रोका जाता है, जिससे वायु की गति की दिशा उलट सके, क्योंकि जो अपान वायु है वो निम्नगामी है और मतलब अधोमुखी है और प्राण वायु जो है ऊर्ध्वगामी है, ऊपर की ओर जाता है। तो प्राण, प्राणायाम में योगी विपरीत दिशा में श्वास लेने लेने का तब तक अभ्यास करता है जब तक दोनों वायु उदासीन होकर सम नहीं हो जाता। जब अपान वायु को प्राण वायु में अर्पित कर दिया जाता है तो इसे रेचक कहते हैं और जब प्राण तथा अपान वायु को पूर्णतया रोक दिया जाता है तो इसे कुंभक योग कहते हैं। कुंभक योगाभ्यास द्वारा मनुष्य आत्मसिद्धि के लिए जीवन अवधि बढ़ा सकते हैं। इसलिए बहुत सारे जो योगी हैं, हम जैसे शास्त्रों में सुनते हैं कि वे त्रेता युग से लेकर द्वापर युग तक थे या कोई सत्ययुग से लेकर त्रेता युग तक थे। इतना बड़ा युग का अवधि है, जैसे कि कलयुग कितना बड़ा है, चार लाख बत्तीस हजार साल बड़ा है, तो कलयुग के डबल है द्वापर युग। तो इस तरह से आठ लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड हुआ। फिर ट्रिपल है त्रेता युग और चार गुना सत्ययुग। कोई सत्ययुग से अगर त्रेता युग तक है तो कितना बड़ा अवधि वो अपने जैसे वो वो जी जीता है लंबा, तो कर सकता है कोई ऐसा जो योगी है। तो एक्चुअली वो जीवन अवधि को क्यों बढ़ाते हैं, तो बुद्धिमान जो योगी है वो एक ही जीवन काल में सिद्धि प्राप्त करने का इच्छुक रहता है, तो वो दूसरे जीवन का प्रतीक्षा नहीं करता। तो कई बार वो जो है अपना श्वास से, श्वास प्रक्रिया से जो है बढ़ाते हैं जीवन अवधि को। तो कुंभक योग के अभ्यास से योगी जीवन अवधि को अनेक वर्षों तक बढ़ा सकता है। जैसे हम भक्तों में भी देखते हैं, बिल्वा मंगल ठाकुर जो है वो सेवन हंड्रेड ईयर्स तक थे। लेकिन जो भी भक्त होते हैं वो भले ही युग के बाद युग भी रहे तो भी एक ही बात है। वो भले ही जैसे चैतन्य महाप्रभु आए थे और बहुत कम उम्र में, जैसे अड़तालीस साल करीब, तो उतना समय में ही उन्होंने इतना प्रचार कर दिया। तो भले ही कोई बीस साल रहे या चालीस साल रहे या कोई वन थाउजेंड या टू थाउजेंड ईयर्स भी रहे, तो भक्त का एक ही काम है कि वो जहाँ भी रहेंगे वो भगवान श्री कृष्ण की और कृष्ण के भक्तों की सेवा में रत रहेंगे। वो भले ही किसी भी परिस्थिति में रहे, उनका एक ही लक्ष्य है कि कृष्ण की दिव्य प्रेमा भक्ति में स्थित रहना। और जो योगी लोग ये जो प्राणायाम करके या आसन करके जो इंद्रिय निग्रह करने का प्रयत्न करते हैं या अलग-अलग प्रकार के यज्ञ करके, जैसे हमने लास्ट श्लोकाज में पढ़ा कि द्रव्य यज्ञ है, तपो यज्ञ है, योग यज्ञ है और स्वाध्याय यज्ञ है, तो ये सब यज्ञ भी इसीलिए होता है कि हम इंद्रिय निग्रह करें, यानी इंद्रिय तृप्ति से हट जाए और हम धीरे धीरे प्रगति करें आत्म साक्षात्कार के पथ पर और अंततः हम भगवान को प्राप्त करें। तो जो योगी है वो तो उनका जो लक्ष्य होता है, कई सारे योगी सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, जैसे कि कृष्ण की ही जो शरीर की ज्योति है, ब्रह्म ज्योति में तादात्म्य चाहते हैं। लेकिन भगवान श्री कृष्ण के जो भक्त होते हैं वो कृष्ण के प्रति सरेंडर्ड रहने के कारण वो स्वतः इंद्रियों का नियंता बन जाता है।
वो कृष्ण पर डिपेंडेंट होते हैं और उसकी इंद्रियाँ कृष्ण की सेवा में ही हमेशा तत्पर रहने के कारण अन्य किसी कार्य में प्रवृत्त होने का अवसर ही नहीं पाती है। फलतः जीवन के अंत में उसे स्वतः भगवान कृष्ण के दिव्य पद पर स्थानांतरित कर दिया जाता है, अतः वो दीर्घजीवी बनने का कोई प्रयत्न नहीं करता। हाँ, अगर भगवान की कृपा से वो दीर्घजीवी हो जाता है तो भी वो भक्ति करेंगे, और भगवान की कृपा से अगर उनका जीवन अल्प अल्प है तो भी वो भक्ति करेंगे। लेकिन वो अपने आप से कोई ऐसा सिद्धि या प्राप्त करने के प्रयत्न नहीं करता है कि वो दीर्घजीवी बने, क्योंकि उनका पूरा जीवन कृष्ण के प्रति शरणागत होता है और इसीलिए जैसे ही उनका शरीर छूट जाता है भगवान उनको अपने धाम में बुला लेते हैं। कृष्ण भक्त तुरंत मोक्ष पद को प्राप्त कर लेता है, जैसा कि भगवत गीता में 14.26 में कहा गया है, मां च यो व्यभिचारेण भक्ति योगेन सेवते स गुणान् समतीत्यैतान् ब्रह्म भूयाय कल्पते। जो व्यक्ति भगवान की निश्चल भक्ति में प्रवृत्त होता है वो प्रकृति के गुणों को लांघ जाता है और तुरंत आध्यात्मिक पद को प्राप्त होता है। तो भगवान की शुद्ध भक्ति में लगे रहने वाला व्यक्ति ऑटोमेटिकली वो शुद्ध सत्व में स्थित हो जाएंगे, वो तीनों गुणों को लांघ जा लांघ सकते हैं और इस प्रकार आध्यात्मिक पद को प्राप्त होता है। तो कृष्ण भावना भावित व्यक्ति दिव्य अवस्था से प्रारंभ करता है और निरंतर उसी चेतना में रहता है। तो इसीलिए हम जो ये जो कुंभक योग है या जो भी योग है, ये प्राणायाम और आसन के थ्रू जो आ, समाधि में जाने तक की अवस्था का जो प्रैक्टिस है, वो सब बहुत ही कठिन पद्धति है। जैसे पूर्व काल में लोग जंगल में जाते थे और ध्यान योग का अभ्यास करते थे, जैसे कि धृतराष्ट्र भी गए थे अंतिम समय में जब बूढ़े हो गए थे, और बहुत सारे राजा महाराजा लोग भी जाते थे। लेकिन ये इतना आसान नहीं है। आज आपको अगर कोई बोले कि आप जाइए हिमालय के जो शिखर है उसमें एक टांग पर खड़े रहकर दोनों हाथ ऐसे ऊपर करके ऐसे भगवान में ध्यान लगाइए, क्या कोई जाएगा ऐसा करने? और क्या राजी होंगे? जब वो इतना सरल, जबकि कलयुग में सिर्फ कलिकाले जो है नाम रूपे कृष्ण अवतार, कलिकाल में सिर्फ हरिनाम लेने से हमारा उद्धार हो जाता है। तो सत्ययुग में ध्यान से या द्वापर में पूजा से या त्रेता युग में यज्ञ से प्राप्त होता था। वो कलयुग में सिर्फ घर में आप बैठे हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, तो आप अपना माला लीजिए और हरे कृष्ण महामंत्र का जप कीजिए रोज सोलह माला, भगवत श्रवण घर में बैठे आजकल जूम भी बहुत सारा क्लास होने लगा है जूम में, और यूट्यूब्स में बहुत सारे भगवत लेक्चर्स है प्रामाणिक वैष्णवों का। तो इस प्रकार से इस प्रकार से जब कोई भगवत सेवा में लगे रहते हैं तो उनको कोई आवश्यकता नहीं है कि वो उन कठोर कठिन पद्धतियों को अपनाएं, क्योंकि सबसे सुगम सबसे सरल पद्धति है भग भगवान को प्राप्त करने का भक्ति योग है। तो चलिए यही बताया तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद कि कृष्ण भक्त जो होते हैं वो दिव्य अवस्था से ही प्रारंभ करता है। क्यों दिव्य अवस्था होता है? क्योंकि वो हमेशा कृष्ण में स्थित रहता है, इसलिए शुरुआत से उनका अवस्था दिव्य होता है, उनकी चेतना कृष्ण चेतना बन जाती है और निरंतर उसी चेतना में वो रहता है, अतः उसका पतन नहीं होता और अंततः वो भगवत धाम को जाता है। और भक्त क्या खाते हैं? कृष्ण प्रसादम ही खाते हैं। कभी भी ऐसा नहीं करते हैं कि आ, बस भोग नहीं लगाया या या ऐसे ही बिना भोग लगाए कुछ भी खा लिया, ऐसा नहीं करते हैं। उनके गले से यहाँ तक कि पानी भी नहीं वो ग्रहण करते बिना भोग लगाए। तो प्रॉपरली भोग लगाने का जो है हमें प्रैक्टिस करना चाहिए, ये बहुत अच्छा प्रैक्टिस है। जैसे कि आपने रोटी बनाया तो जैसे आपने चार रोटी बनाया तो सबसे पहले उन, उन रोटियों को ले जाकर कृष्ण को भोग लगाना चाहिए। अगर आपके घर में अभी पूरी तरह सात्विक आहार नहीं भी बन रहा है, मान लीजिए आपके घर में अभी नॉनवेज तो बिल्कुल आउट ऑफ है डिस्कशन, लेकिन मान लीजिए प्याज लहसुन या मसूर की दाल, इसको भी तमोगुणी आहार माना जाता है, तो वो बन रहा है सब्जियों में, लेकिन आप भक्ति प्रैक्टिस करना चाहते हैं और जैसे कि भगवत गीता में कहते हैं, कृष्ण कहते हैं अगर भोग लगाए बिना खाते हैं तो वो पाप खाते हैं और वो चोर है। तो इसीलिए अगर आपको प्रैक्टिस करना है ये चीज़ तो एटलीस्ट रोटी आप भोग लगा सकते हैं। चावल में तो कुछ नहीं पड़ता है तो चावल भोग लगा सकते हैं। तो फिर बहुत सारे जो है चीज़ें हमें स्टार्टिंग तो करना पड़ेगा कहीं ना कहीं से। अगर हम ये सोचते रहेंगे कि कैसे स्टार्टिंग करें, घर में तो ऐसा माहौल है, ऐसा नहीं होगा। आप स्टार्ट करेंगे तो कल जाकर माहौल बदलेगा, है ना। तो सब लोग जब प्रसाद खाएंगे, जो रोटी आपने भोग लगाया वो बाकी जो आप रोटी बाद में बनाएंगे उसके साथ मिक्स कर दीजिए गरम गरम रोटियों के साथ, और जो भोग लगा हुआ रोटी है या चावल जितना आपने कटोरी में या प्लेट में भोग लगाया उतना चावल बाकी चावल के साथ मिक्स कर दीजिए, सब प्रसादम बन गया। ऐसा कभी नहीं करना चाहिए कि भोग लगाए बिना हम एक दिन भी कुछ खाएं। तो ये हमारा प्रैक्टिस में आना चाहिए। पहले हम जैसे दूध रोज़ भोग लगाए, फल भोग लगाए, जो फल घर में आता ही है, पानी रोज़ भोग लगाए, पानी भोग लगा हुआ पानी बाकी पानी में मिक्स कर दिया। जैसे जहाँ भी आपका पानी स्टोर है, कोई लोग बोतल का पानी पीते हैं जो बिस्लरी एट्सेट्रा जो भी है, तो प्रसादम में परिवर्तित करना बहुत आवश्यक है। तो जो कृष्ण प्रसादम को ही खाते रहते हैं, वो स्वतः उनको कम खाने की आदत पड़ जाती है। जो जैसे ध्यान योगी जो है, वो कम खाने की प्रैक्टिस करते हैं ताकि वो आसन कर पाए, प्राणायाम कर पाए, फिर धीरे धीरे समाधि तक जा पाए। लेकिन जो व्यक्ति कृष्ण भक्त है, क्योंकि वो सिर्फ़ कृष्ण प्रसाद ही खाते हैं ना तो स्वतः वो अत्याहारी नहीं बनते हैं, अति आहार नहीं करते हैं। जितना शरीर को मेंटेन करने के लिए चाहिए और उतना ही वो ग्रहण करते हैं। और साथ में देखिए वो एक कृष्ण भक्त नॉन वेजिटेरियन फ़ूड नहीं खाते हैं। और जैसे कि एक कृष्ण भक्त कभी भी ऐसे आहार ग्रहण नहीं करेंगे जो सात्विक नहीं है है ना, क्योंकि वो भोग लगा के खाएँगे। तो ऑटोमेटिकली उनका काम हुआ। जैसे बाहर रेस्टोरेंट में भी वो खाना पसंद नहीं करते, जैसे बहुत सारे खासकर नॉन वेजिटेरियन रेस्टोरेंट्स में भी वो अवॉइड करते हैं। तो ऑटोमेटिकली उनका बहुत सारा आदत छूट गया, है ना। तो ये बहुत अच्छी बात है। तो इस प्रकार हमें आ, कम खाने की आ, जो है आदत को अलग से प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं अगर हम कृष्ण भक्ति में है तो। इंद्रिय निग्रह के मामले में कम भोजन करना अल्पाहार अत्यंत लाभप्रद होता है और इंद्रिय निग्रह के बिना भवबंधन से निकल पाना संभव नहीं है। इसलिए जो लोग हैं एक्चुअली खाकर ज़्यादा लोग मरते हैं, बिना खाए बहुत आ, कम लोग मरते हैं कि खाना ही नहीं मिला। एक्चुअली खाकर ज़्यादा लोग मरते हैं। क्यों? क्योंकि ज़्यादा अत्याहार करने से बहुत सारी बीमारियाँ शरीर में आती हैं और एक बीमारियाँ से जो हम एलोपैथिक दवाई लेते हैं उसका और कोई साइड इफ़ेक्ट होता है, फिर दूसरी बीमारियाँ आती है, फिर तीसरी बीमारियाँ आती है और इस तरह से हमारा जो है शरीर बीमारियों से भर जाता है। तो इसीलिए अत्याहार करने से ज़रूर लोग मरते हैं। इसलिए मिताहार यानी जितना शरीर को और आत्मा को इकट्ठा रखने के लिए ज़रूरत है उतना ही हम लोग ग्रहण करें और उतना ही हम वो जो भी हम खाएं वो कृष्ण प्रसादम खाएं, ताकि सिर्फ हमारा शरीर को ही पुष्टि मिले ऐसा ना हो, बल्कि हम हमारा जो आध्यात्मिक विकास है वो भी साथ में हो, जो कि बहुत आवश्यक है। तो यही इस श्लोक में बताया गया है कि इंद्रिय निग्रह के बिना जो है हम भवबंधन से मुक्त नहीं हो सकते हैं। धन्यवाद। हरे कृष्णा।